यूटूब चेनल के माद्यम से आज मैं हमारे दर्सकों को एक ऐसी गौसाला में लेके चलता हूँ जहां पर राजस्तान के साला स्री भाला जी गौसाला संस्तान में एक ऐसी नेचूरल गाज की मशीन लगी है जिसमें इजराइल की तक्नीक हाइड्रोपोनिक तक्नीक से दिखाता हूँ यह देख्या है जिसमें एक प्लेट में दस किलो नेचूरल गाज तयार होता है एक प्लेट आठ दिन के लिए तयार होती है जिसमें पूरी मसीन में आप देख रहे हैं 260 प्लेट लगी हुई है, आठ दिन में ये पूरा तयार हो जाता है, आठ दिन के बाद आप इसको गायों को खिला सकते हैं, ये देखिए इसमें ना मिट्टी है, ना कोई दूसरी खाइद है, टोटल, गेहुं, जो, मक्का, इस तरीके से ये नेचुरल गास बनाया जाता है, उनका बहुत बड़ा सयोग रहा है, अभी आप इस तरह की ये तीन मशीन लगी हुई है, ये देखिए, एक मशीन ये, ये अभी सफाई के लिए चल रही है, इसमें ये चालू है, ऐसे करके तीन मशीन है, तीनों मशीनों में करीब साथ सो अस्री प्लेट लग जाती है, एक प्लेट में दस किलो नेचूरल गास आठ दिन में तैयार होता है, और पूरी गवसाला को अगर आप देखेंगे, तो टोटल इतनी विवस्तित गायों के लिए, बाचारे के लिए, इतना बढ़िया विवस्ता की हुई है, सायद मैंने ऐसे गवसाला मेरी लाइप में नहीं डीखेंगे, जो साला स रभाला जी में इह गवसाला बनी हुई है, इसके रख रखाव में गायों को पिलाने के लिए पानी भी आरो प्लांट लगा हुए है, जैसा कि आप सामने देख रहे हैं, गायों के पीने के लिए मिटा पानी, और इतना खुला है, पूरा चारों तर कि जब भी सालासिर बाला जी के दरसन के लिया आए तो आप कम से कम एक बार गौसाला का दरसन ज denn को मातता का श्रीबाद ले यहां के आपको बहुत सांती मिलती है गायों'ящ का दरसन्करने से एक बार आप अवश्य जरूर परदारे स्री बाला जी गोष साहला सहस्तान साला सर में जरूर एक बार दर्सन करें धन्यवाद